हम आज हम आाया है और पतड़ा जंक्सन का यहां पर बाहरों जो कि नख थे नखा सी है कि बहुत अच्छे मंदिर इriers शूंदर हो दिखने को हम हम आप वह घृत की अंदर nước Lehr और वि errorDavid देख perceptions का अंदर शहेंगी सब्सक्राइब मंदिर में यहां से एंट्री है और इसके साथ ही यहां से भी एंट्री खाता लेकिन फिलालवी गेट बंद और यहां पर कुछ इस तरद की सूचनाएं हैं 4 जुलाई 2019 प्रेम इसे इंट्री करेंगे यहां पर Advertise रहे हैं यहां पर सूझ रखने के स्टॉक प्रवेश्थ दुआर इधर है तो इधर से आगे जा सकते हैं अधर आके जाने इह दर से है। buenas लाटूmore यहां से मिलता है। है रसींद है कुछ द्भीलिंग काउंटर से यहां पर मंदिर में प्रवेस के पहले यहां पर नल लगाई गई है कि और इसमें भी पुरुष महिला की ललग लग लगाई गए कि आप अपना मंदिर प्रवेस में करें परें स्वच्छ सुद्ध हो सके हैं अब हम जिस प्रवेस दुआर के सामने हैं यहां से प्रवेस करेंगे और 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 वहां पर स्थीजाय में आगे में डस्ट भी नहीं है यहां से लिए एक गेट है तो हम में गेट से अंदर चलेंगे यहां पर दिख सकते हैं महाविर मंदिर यहां पर राम जी और सीता जी और हनुआ जी की फोटो है मूर्ती है मंगल मारूत नंदन सफल अमंगल मूल निकंदन और यहां से यह चेक अप के लिए लगाए गई है और यहां पर मूर्ती है कि लेख सकते हैं अब नमन करते हुए हम आगे की और बढ़ेंगे और यहां पर भगवान की मूर्ती हैं संत्र रविदाश्ची की मूर्ती है यहां पर और यहां ओम निक के रखा हुआ है अब आगे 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 जाएंगे अब हम और यहां का मुख्य मंदिर है इसमें प्रवेस्ट करेंगे दोंकि महाधिर मंदिर पटना के नाम से यह प्रसिद्ध हैं अब बेरिकेट्स बनाए गया है पुरुष माइला इन एक्जिट अब बेरिकेट्स अंदर चलेंगे और मंदिर कार्याले कार्याले यहां पर दान दच्छिना के यहां पर होता है जो देख सकते हैं यहां से में उपर कभी हो दिखाएंगे अब पूरुष माइला इन लिखा हुआ है जोके मंदिर में अक्सर लिखा हुआ रहता है मंदिर में पूजा पाठ हो रहा है अजय कुण पर देख सकते हैं तो देख स्कते हैं लुभिए डुभपर्या सताम शाल शाव कि इधर से एक्जिट है और यहां से इस्टेशन का भी भी आपको दिख जाता है यहां से इस्टेशन का आपका बहुत ही सुहाना द्रिश्च देखने को मिलता है यहां पर दोड़ दिए यहां प्रोड़ आपको आपको देखने को मिलता है अब भगवान की मूर्ति बनाई गई है वाम दश्मन सीता जी की यहां पर द्वज है यह दर भी मूर्ति बनाई हुई है जो द्वज पतागा देख सकते हैं यहां तिरंगा भी देख सकते हैं कि मंदिर का आपका हमने एक चक्कर लगाया है अब इसे फिरंगा एंटर करेंगे कि मंदिर का देख सकते हैं झाल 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 और यहां के जो मूर्ति बनाये हुए है जो को मंदिर है यहां से रामायन के कुछ द्रिश्य रामायन के कुछ कथन से मिलते जोलते उसी आदार पर यह तस्विर्ट बनाये हुए हैं झाल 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 पर यहां पर आपको मिल जाता है जो कि अब यहां जाकर तो देखने शकते हैं यहां पर उसका द्रिश्य आपको देखने को मिल सकता है बहुत easy तरीके से मंदिर में आके आपको दर्शन करने को मिल जाएगा सेम तो सेम लंका है यह जो मंदिर का ढाचा आप देख रहे हैं है जो कि हाजी पूर में अभी बन रहा है और इसमें लाइटस पौर देख रहा है करो कि यहां पर अभी पूजा अर्शना हो रही है भगवान सीव है तो मापारवाती जी है मंदी जी है यहां को पूजा और यह बीच्छ सीव लिंग भी है मंदीर का एक बाहर का द्रिश देखने को मिल रहा है और यह जो पूल देख रहा है कुछ बताया जाता है कि यह पूल रातो रात बनाया गया था बहुती सुंदर मंदीर है बहुती भैव्य है और इसके उपर में दोस्तों जो कलस है बताया जाता है कि उस कलस को किसी ने एक बार चड़ के निकालने का सोचा था जो कि सोने के कलस है हम नीचे जाएंगे तो आपको कलस देखने को मिलेगा तो उस कलस को सोने का कलस उसको निकालने के लिए कोई किसी ने प्रयास किया था तो वह वही पर चिपके हुए रह गये थे देख सकते हैं पटना इस्टेशन का बाहर में यह नकासी की गई है यहां पर आपको दिख रहा है समराट अशोक अशोक चक्र असोक अस्तंब सांती इस्तूप राजग्री फिर यहां पर महात्मा बुद्ध यहां पर बौधी व्रिच है पटना जंक्षन का यहां पर लिख हुआ है और पीच में इंडियन रेलवेस का लोगो है पटना जंक्षन जो कि 1861 में बना था पर बौधी प्रिच यहां पर चानक क्या चंद्रगुप्त महुर्जी महुर्य कालिन जो कि है और इसका नालंदा विश्वी द्यालाइक आप यहां पर लुक दिया हुआ है और आ हम आता है छट पूजा कर रही है और बाकी आपको यह बाइक टेंपो आटो इस्टेंड आपको दीख रहे हैं और यहां से हम आप जाएंगे नालंदा का जो चानीज टेंपल है वहां के लिए हम यहां से रावाना होंगे जो कि हम ट्रेंड बुक किये हैं फिर इसके बाद कुछ इस दिखाएं एक दोटीं चार वाइंग— आज़ेंस हैं जो पर में पताहां यह कि दसने हैं, जो उपर में सोने का और शोने का जो है उसका में आपको जूम करके थोड़ा से दिखाते हैं सोने का दिख रहा होगा आपको दिख सकते हैं सोने का कितना वो चमक रहा है संपुन शोने का है इसका हम बार से भी आपको एक भीव दिखाएंगे और निकल रहे हैं यहां से, मंदिर दर्शन हो गया, भवान के दर्शन हो गया, प्रणाम हो गया इसमें आपको यह जो घंटा दिख रहा है, यह घंटा नौ बजे के बाद, अभी बज़े पाद करता है, इसके बाद यह आपको जरूर फिर इसके दर्शन कराएंगे, आप भी आपके दर्शन कर सकते हैं आपके दर्शन कर आद नौ ऑगराईंगे, ऑगराईंगे, इसके आगन पे आद हैंगे